नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, स्वागत करता हूँ आपका हमारे चैनल पर। इसका नाम है Study Faster 247। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ निबंध के बारे में, जिसका टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस निबंध मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, इस ऐसे लेकर आया हूँ इस वीडियो में। दोस्तों, आने वाले समय में SSC MTS tier 2 का एग्जाम है 24 नवंबर को, जिसकी आप तैयारी कर रहे होंगे। तो आपको इस वीडियो से, इस निबंध से, इस ऐसे से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस करंट अफेयर का मुद्दा है, आपके ऐसे ये ऐसे जो है आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आप इस वीडियो को देखिए, अंत तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आने वाले वीडियोज में लाभ लीजिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे दोस्तों इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन कुछ इस प्रकार है। योग मन, शरीर और आत्मा की एकता को सक्षम बनाता है। योग के विभिन्न रूपों से हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को अलग अलग तरीकों से लाभ मिलता है। आधुनिक जीवन शैली में भौतिक संसाधनों पर बढ़ती निर्भरता और प्रकृति से दूरी शारीरिक मानसिक विकृतियों को न सिर्फ उत्पन्न कर रही है बल्कि बढ़ा भी रही है। ऐसे में प्रकृति से निकटता और योगमय जीवन को अपनाकर निरोग रहने के साथ ही हम सदैव ऊर्जावान भी महसूस करेंगे। आगे बढ़ते हैं। भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाए जाने का विचार दिया था। इस प्रकार से वे भारत की इस अनूठी विरासत को विश्व के साथ साझा करना चाहते थे। भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाए जाने का विचार दिया था। इस प्रकार वे भारत की इस अनूठी विरासत को विश्व के साथ साझा करना चाहते थे। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस प्रस्ताव को पसंद किया और 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मान्यता दी गई। यह वर्ष 2015 में पहली बार मनाया गया था। आगे बढ़ते हैं। योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के युज से हुई है। योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के युज से हुई है, जिसका मतलब होता है आत्मा का सार्वभौमिक चेतना से मिलन। वैदिक संहिताओं के अनुसार तपस्वियों के बारे में प्राचीन काल से ही वेदों में इसका उल्लेख मिलता है। सिंधु घाटी सभ्यता में भी योग और समाधि को प्रदर्शित करती मूर्तियां प्राप्त हुईं। योग भारत की प्राचीन परंपरा का एक अमूल्य उपहार है। यह दिमाग और शरीर के एकता का प्रतीक है। मनुष्य और प्रकृति के बीच सामंजस्य है। विचार संयम और स्फूर्ति प्रदान करने वाला है तथा स्वास्थ्य और भलाई के लिए एक समग्र दृष्टिकोण को भी प्रदान करता है।
अब आते हैं कंक्लूजन पर। कंक्लूजन कुछ इस प्रकार है। हम कह सकते हैं कि योग एक जीवन पद्धति है जिसका संबंध किसी धर्म, संप्रदाय आदि से न होकर संपूर्ण मानवता से है और यह वैश्विक तौर पर संपूर्ण मानवता की धरोहर है। मनुष्य के शारीरिक व मानसिक कष्टों का निवारण एवं कल्याण केवल योग की जीवन पद्धति को अपनाने से ही संभव है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आरोप लगाया जाता है कि योग सिर्फ एक ही धर्म विशेष की पहचान है, एक धर्म विशेष को ही मान्यता है योग में, लेकिन ऐसा नहीं है। योग अगर योग करेंगे तो सबको लाभ होगा, वो चाहे किसी भी पंथ को मानता हो, किसी भी संप्रदाय को मानता हो, किसी भी धर्म को मानता है, तो योग अगर करेगा तो उसको लाभ होगा। इसे सिर्फ एक धर्म की धरोहर से नहीं जोड़कर देखा जा सकता है। मनुष्य के शारीरिक व मानसिक कष्टों का निवारण एवं कल्याण केवल योग की जीवन पद्धति को अपनाने से ही संभव है। दोस्तों ये रहा निबंध ऐसे, कैसा लगा आपको? उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।